नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हम यूपी ट्रिपल एस से जुड़े सभी अपडेट लेकर आपके सामने आते हैं और इन्हीं अपडेटों में बहुत खास अपडेट आपके लिए आज होने वाला है। जो भी लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे अपनी अपनी वैकेंसी को लेकर, उन सभी के लिए आज जो है बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि आयोग में आज बहुत बड़ी हलचल है। और किस चीज़ को लेकर? रिजल्ट को लेकर। बहुत सारी वैकेंसी के रिजल्ट हैं जिन पर आज फाइनली क्रॉस चेकिंग होकर मोहर लग जाएगी। क्या हो जाएगा? फाइनल क्रॉस चेकिंग होगा और उसके बाद जो है मोहर लग जाएगी। ठीक है दोस्तों, क्योंकि देखिए ऐसा होता है कि जितने भी रिजल्ट आते हैं, जिन पर भी क्रॉस चेकिंग होकर सिग्नेचर किए जाते हैं, उनका जो भी नोटिफिकेशन आता है शाम को साढ़े सात बजे तक आपका नोटिफिकेशन, आठ बजे तक आपका नोटिफिकेशन आ जाता है। ठीक है, रिजल्ट हो वह या नए नोटिफिकेशन हो, तो आज आयोग में जो है इसको लेकर मीटिंग है और वो मीटिंग जो है मैं आपको बताने वाला हूं कि देखिए सारी बातें ओपन नहीं बताई जाती है कि मीटिंग कब हो रही है, कौन कौन मीटिंग में शामिल है। बस ये चीज़ अगर बताएंगे तो हमारे लिए बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है। इसलिए फिलहाल में आपके लिए जो चीज़ है वो ये है कि हमें प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, अगर हम यही बात बताएंगे मीटिंग में कौन कौन पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मीटिंग कितने बजे होगी, ऐसा अगर कोई बोल रहा है तो समझ लीजिए वो गलत बोल रहा है कि ऐसा मीटिंग होगी। हाँ, ये है कि आज जो है बात होने वाली है आपके, आज बहुत सारे रिजल्टों पर जो है मोहर लगने वाली है और आज ही रिजल्ट पर मोहर लगने के बाद जो है आज भी निकल सकते हैं कुछ रिजल्ट के नोटिफिकेशन। ठीक है, मतलब रिजल्ट आउट हो सकते हैं और एक दो दिन में भी आपको देखने को मिल सकते हैं। परंतु आज बहुत बड़ी हलचल है आयोग में। और ये आयोग में हलचल क्यों है? क्योंकि चुनाव को नजर, मतलब नज़र में रखते हुए, चुनाव को नज़र में रखते हुए जो है सरकार की तरफ से पूरे सीधे आदेश आए हैं कि जितनी भी भर्ती पुरानी रुकी हुई हैं उन सभी भर्तियों को जो है आप जल्द से जल्द पूरी कीजिए। ठीक है, रही बात ये कि नई नोटिफिकेशन जो है उनको भी, जिससे कि आयोग के द्वारा नए नोटिफिकेशन जितने भी हैं उनको निकाला जाए, क्योंकि जिससे कि सरकार को चुनाव में एक वैकेंसी का आंकड़ा पूरा हो जाए उनका और वह चुनाव में इस चीज़ का प्रयोग कर सके। हमने इतनी वैकेंसी जो है आपको इस डिपार्टमेंट में दी है और बच्चों को लगे हाँ सरकार ने जो है बढ़ चढ़ के जो है हमारे साथ कोऑपरेट किया है। तो दोस्तों आज देखिए पहले बात करते हैं रिजल्ट पर चर्चा करके पर। तो जो भी बच्चे कंबाइंड टेक्निकल में है, कंबाइंड टेक्निकल में है, उनको रिजल्ट ठीक है आने वाला है। उनका रिजल्ट क्या आने वाला है भैया? रिजल्ट आने वाला है, वो आज उस रिजल्ट पर बात लग हो जाएगी। क्रॉस चेकिंग हो रही है इसकी, ठीक है, ये आज भी रिलीज हो सकता है और एक दो दिन भी लग सकता है। साथ ही साथ जूनियर असिस्टेंट को लेकर बहुत सारे बच्चे परेशान थे, तो बारह सौ बासठ वैकेंसी पर ये नोटिफिकेशन है, ये आज भी तत्काल में भी जारी किया जा सकता है। फिलहाल में आज इस पर इन दोनों रिजल्ट पर आज पक्का हो जाएगा। फिर बीच में दो रुके रिजल्ट है आपके, मंडी परिषद रिजल्ट है और एएसओ रिजल्ट है भैया, तो इन पर भी जो है क्रॉस चेकिंग चल रहा है, यानी कि चार रिजल्ट पर जो है काम चल रहा है। एक रिजल्ट और है, उस चीज़ उस रिजल्ट का मेरे को पता नहीं चला। चार पाँच रिजल्ट मुझे बताए थे, मुझे पांच रिजल्ट बताए गए हैं, मतलब मुझे जो सूचना मिली, मतलब जैसा मैंने इंक्वायरी की, मतलब पता किया तो पांच रिजल्ट मुझे बताए गए, जिनमें चार रिजल्ट मुझे पता चले हैं, कंबाइंड टेक्निकल, जूनियर असिस्टेंट, मंडी परिषद और एसओ एक रिजल्ट और था। अब पांच रिजल्ट हैं, देखिए पांचों के ऊपर मोहर लग जाएगी आज, ठीक है, और क्रमबद्ध तरीके से इनको जारी किया जाएगा। और दोस्तों ये पता नहीं अब इनमें से किसको प्रधानता पहले दी जाएगी, ठीक है, इसमें किसको प्रधानता पहले दी जाएगी इस रिजल्ट को ये नहीं पता अभी, क्योंकि तुम्हें ऐसे पता है कि ना तो सचिव साहब बात करते हैं हमसे और ना ही हम सचिव साहब से बात करते हैं। और आयोग में तुम्हें पता है कि कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन देगा तो पूरी तरीके से किसी को फाइल चेक नहीं कराई जाएगी, परंतु जो भी होते हैं आ, जो लोग रहते हैं वही लोग बताते हैं कि सर ऐसे ऐसा होने वाला है, आयोग में कुछ ये हलचल चल रही है। तो वही आधार हमारा होता है आपको बताने का, या कुछ एनालिसिस होता है कि अब क्या होने वाला है, ठीक है, क्योंकि कल आयोग में काम नहीं होगा, कल आयोग में काम नहीं होगा, आज ही आयोग में काम होगा। और आज आयोग में काम होने के बावजूद जो है कल भी अगर कोई नोटिफिकेशन आता, आज अगर इस पर मीटिंग हो जाएगी फाइनल, आज क्रॉस चेकिंग हो जाएगी, रिजल्ट आ जाएगा, तो कल भी रिजल्ट जारी किया जा सकता है, ठीक है, और आज भी किए जा सकते हैं। तो आप जो है सरकार मतलब यूपी ट्रिपल एस सी वेबसाइट को विजिट करते रहो, किसी भी समय पर आपका रिजल्ट जो है जारी किया जा सकता है इस सप्ताह के अंदर अंदर, क्योंकि आज ही इन बहुत सारे रिजल्टों पर जो है मोहर लगनी है, ठीक है। ये मीटिंग में कहा गया, कई बार ऐसा भी होता है कि मीटिंग के परिणाम नहीं निकलते हैं, ठीक है, तो वो बात शाम को पता चलेगा रिजल्ट का परिणाम, मीटिंग का परिणाम निकला या नहीं निकला, क्योंकि हम लाइव तो कर नहीं रहे मीटिंग, लाइव तो हम देख नहीं रहे मीटिंग, हमें तो बस आंकड़ों से पता चलता है, ठीक है बच्चों। तो ये तो है रिजल्ट, रिजल्ट पर ध्यान दे लो भैया, कंबाइंड टेक्निकल वाले रिजल्ट है, जूनियर असिस्टेंट वाले रिजल्ट वाले हैं भैया, मंडी परिषद वाले रिजल्ट वाले हैं, एएसओ, और एक और है कोई, वो पता नहीं वो कौन सा। पांच रिजल्ट है, पांच में से किसको प्रधानता दी जाए, आज आपको या कल आपको नोटिफिकेशन किसका देखने के मिले सरकारी रिजल्ट पर भी और या फिर यूपी ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये तो हुई रिजल्ट पर चर्चा। आज न्यू नोटिफिकेशन के ऊपर भी काम किया जाएगा बहुत ज़्यादा, क्योंकि तुम्हें पता है इस बार जो है यूपी ट्रिपल एस सी ने 2023 में सबसे ज़्यादा स्पेशल क्वालिफिकेशन जो होती है हमारी, उन्हीं पर जो है नोटिफिकेशन सबसे ज़्यादा निकाले हैं, ठीक है। तो देखिए एक तो जे जेई का नोटिफिकेशन आपके सामने बिल्कुल तैयार है, ठीक है। दो नोटिफिकेशन और हैं, दो नोटिफिकेशन, दो नोटिफिकेशन और हैं जिन पर चर्चा चल रही है, ठीक है। दो नोटिफिकेशन और हैं जिस पर चर्चा चल रही है। अब वो नहीं कह सकते कि कौन सा नोटिफिकेशन है, क्योंकि उनकी बात जो है ओपन तरीके से हमारे सामने नहीं आई है, ठीक है। ये शाम को पता चल जाएगा। अभी agta को टाइम लगेगा, शायद agta को टाइम लगेगा आपको इसमें, और हो सकता है agta भी हो इसमें, ठीक है, इन दो में। परंतु इन दो की जानकारी जो है हम नहीं जुटा पाए, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। परंतु हमने जेई के बारे में हम बात की तो जेई है, इस पर भी मोहर लग जाएगी आज ही इनके नोटिफिकेशन, यानी कि ओवरऑल तीन नोटिफिकेशन हैं जिन पर आज मोहर लगनी है, तीन नोटिफिकेशन जिन पर मोहर लगनी है। अब ये देखिए कौन सा नोटिफिकेशन आधे शाम को, कौन सा नहीं आए, उस पर भी हम बात बता देंगे आपको, ठीक है दोस्तों। क्योंकि कई बार ऐसा होता है थोड़े से पारिवारिक कार्य होते हैं उनके लिए जो है आदमी बिजी हो जाता है, हम तो, तो वो थोड़ी डिटेल बताने में जो है थोड़ा सा हम लेट हो सकते हैं, लेट हो भी जाते हैं किसी चीज़ में। तो इसलिए फिलहाल में आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि आज जो है यूपी ट्रिपल एस सी में बहुत बड़ी हलचल है आपके रिजल्ट पर चर्चा हो रही है, क्या क्या रिजल्ट है, किन किन के जारी करने, रुकी भर्ती जितनी भी है उन सबके रिजल्ट जो है रिलीज किए जाएंगे। वहीं पर अगर न्यू नोटिफिकेशन की बात करें तो तीन न्यू नोटिफिकेशन है, जिनमें से एक नोटिफिकेशन का पता चला है, दो अन्य नोटिफिकेशन का अभी पता नहीं चला है। जैसे ही अगर पता चलेगा हम आपको बताएंगे किस पर मोहर लगी है। फिलहाल में आज जो है बहुत बड़ी हलचल है, तो जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं जिनका रिजल्ट रुका हो तो उनके लिए थोड़ी सी राहत की सांस है, थोड़ी सी राहत के सांस है कि किस पर आज रिजल्ट जारी किया जाएगा या कल रिजल्ट जारी किया जाएगा, किन किन रिजल्टों पर क्लियर हो चुका है, क्रॉस चेकिंग हो चुका है। तो क्रॉस चेकिंग का मतलब यही होता है कि एक बार नज़र मार के देखा जाता है कि कहीं आ, गलती तो नहीं। इसको भी क्या किया जाता है, जो नए नोटिफिकेशन होते हैं उनको भी चेक किया जाता है एक बार कि कहीं ऐसा तो नहीं हो कि बच्चे कोर्ट में पहुँच जाएँ, नोटिफिकेशन में कोई खामियां रह जाती है तो उनको भी देखा जाता है। तो इन पर ही आयोग में जो है मीटिंग ली जाती है। इसमें क्या क्या आता है, आयोग में मीटिंग ली जाती है जिस पर फाइनली जो है मोहर लगती है। ये होती है मीटिंग में बातें, ठीक है। अब ये मैंने बता दिया मीटिंग क्यों होती है, इस चीज़ के बारे में मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आप लोगों को कोई शंका लगती है, कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हो या सीधे व्हाट्सअप से हमें मिल सकते हो कि अगर आपको लगता है कि हाँ सर मेरे इतना है। रही बात ये कट ऑफ की बात, देखिए क्या होता है, तुम्हें सबको पता है कि कट ऑफ का जूनियर असिस्टेंट का पेपर जो था बहुत बहुत टफ सा पेपर था, है नहीं। तो इसमें अगर बात करके देख चलिए, अगर पचास पचपन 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 प्लस नंबर भी हैं किसी के, पचपन से दो ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, तो अगर हैं तो वो फाइनल मेरिट के लिए या टाइपिंग के लिए बिल्कुल सेफ है, नहीं। ये तो आपको पता है। फिलहाल में कट ऑफ जो है आयोग कभी भी रिलीज नहीं करता है, सब जो भी कट ऑफ बताते हैं वो अनुमान से बताते हैं, पीछे का एनालिसिस करके, ठीक है भैया। कोई कभी भी आयोग जो है सोशल नहीं करता आ, कट ऑफ को, एक दो नंबर जो है वो अब केवल अंदाजे से जो भी बताता है अंदाजे बताता है। फिलहाल में आपके लिए ये अपडेट था और थोड़ा सा आ, मैं और भी आपको बता सकता था, परंतु मुझे थोड़ा सा जो है आउट ऑफ टाउन जाना पड़ रहा है, जिसके चलते जो है मैं आपको केवल इतनी ही जानकारी दे सका हूँ। चलिए फिलहाल में जैसे कोई अपडेट आता है तो हम आपसे जो है सीधे संपर्क करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं किसी खास न्यूज़ के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।